वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आपका पुनः स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Learn club में। तो आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूँ class 9th English बीहिप का lesson 4 a truly beautiful mind, जिसका अर्थ होता है एक सच्चा सुंदर मस्तिष्क। यहाँ पर मस्तिष्क की विशेषता का वर्णन किया गया है इस अध्याय के नाम में। तो ये जो ये जो आपका लेसन है यह एक कॉम्पिलेट है, अर्थात संकलित है, अर्थात इसे कई सारे लोगों ने मिलकर लिखा है, इसे कई सारी research के द्वारा लिखा गया है। तो आज के इस वीडियो में हम इस अध्याय की समरी समझने वाले हैं, पूरे अध्याय को समझने वाले हैं। साथ ही में मैं आपको इस अध्याय का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर समझाने वाला हूं, जो कि आपको परीक्षा में अवश्य पूछे जाएंगे। तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना है। साथ ही में यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो, तो आप हमारे चैनल को अभी कभी Subscribe कर लेना। चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर आपका पहला जो पैराग्राफ है कहाँ से कहाँ तक है, अल्बर्ट आइंस्टीन बाद से लेकर टू लार्ज तक है। तो हम इसका अच्छे से, इस पैराग्राफ का हम अच्छे से समझेंगे अर्थ। तो देखिए, अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्म जर्मन शहर उल्म में 14 मार्च अठारह सौ उन्यासी को हुआ था और इस बात का कोई संकेत नहीं था कि एक महान व्यक्ति बनेंगे। इसके विपरीत उसकी माँ ने सोचा कि वह एक असामान्य बालक होगा, उसका सिर बहुत बड़ा था। अर्थात इस ये जो आपका लेसन है यह अल्बर्ट आइंस्टीन के बारे में है, उन्होंने क्या क्या प्रयत्न करे लाइफ में उनके बारे में है, ठीक है, उनके सब विशेषता को यहाँ पर वर्णन किया गया है। तो देखिए जो अल्बर्ट आइंस्टीन है ना, उनका जन्म जर्मन शहर में हुआ था। कब हुआ था आपको याद रखना है, 14 मार्च अठारह सौ नौ उन्यासी को हुआ था। इस बात से आपको याद रखना है, इनका आपको डेट ऑफ बर्थ भी पूछी जा सकती है पेपर में, ठीक है। और अभी तो हमको पता है कि जो अल्बर्ट आइंस्टीन है वह महान व्यक्ति है, लेकिन जब वह जन्मे थे तो किसी को नहीं पता था कि वह एक महान व्यक्ति बनेंगे बाद में। और जो उनकी माँ थी, उनकी माँ को वह पागल टाइप के लगते थे, उन्हें लगता था कि ये एक असामान्य बालक है, क्योंकि जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे उनका सिर सामान्य सिर के बड़, ठीक है, सामान्य इंसानों के मुकाबले बहुत बड़ा था। उनका सिर जो था ना बहुत बड़े आकार का था। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं सेकंड पैराग्राफ की तरफ। देखिए सेकंड पैराग्राफ है आपका at the age of two से लेकर हर व्हील्स तक। चलिए अब हम इस पैराग्राफ का अर्थ अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखिए छात्रों, यहाँ पर जो आइंस्टीन थे ना, वे ढाई साल के हो चुके थे, लेकिन इसके बाद भी वे बोलना नहीं सीखे थे। इससे उनके माता-पिता अत्यंत परेशान हो गए थे। जब भी उनके दोस्त उनको कुछ भी कहकर पुकारते थे तो वे कुछ भी जवाब नहीं देते थे। जब भी वे खेलने के लिए उन्हें पुकारते थे तो वे खेलने भी नहीं जाते थे। इसके कारण जो उनकी एक छाप पड़ गई थी, छाप समझते हो ना, है ना, उनकी एक छाप पड़ गई थी, उनको एक प्रकार से बोरिंग लड़का कहा जाने लगा, एक प्रकार से बोर करने वाला भाई कहा जाने लगा।
अल्बर्ट आइंस्टीन को, ठीक है, बचपन से ही यांत्रिक खिलौने अर्थात उन्हें खिलौने से बहुत प्यार था, वे खिलौने से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। जब उनकी एक छोटी सिस्टर हुई, छोटी बहन हुई, तो उनको देखकर अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा यह तो बढ़िया है, पर मुझे एक बात बताओ कि इसके पहिए कहाँ हैं, अर्थात उसके जो चक्के होते हैं ना, उसके जो पेड़ थे, तो वो इसको कहता है कि इसके चक्के कहाँ हैं। आपको समझ में आ रहा होगा। एक कहानी बहुत प्रसिद्ध है। उसके माता-पिता अर्थात अल्बर्ट आइंस्टीन के माता-पिता बहुत परेशान थे कि वे बोल नहीं पा रहे हैं। तो एक, एक शाम को क्या होता है, जो उसकी माँ थी, उसकी माँ अल्बर्ट आइंस्टीन को एक सूप देती है गर्मा गर्म। तो सूप पीते समय उनकी जो आवाज़ है आखिर निकल ही जाती है, है ना। वे सूप को पीते हैं, उन्हें बहुत गर्म लगता है, तो वह आखिर कह ही देते हैं, उनके मुंह से पहला, ठीक है, पहला वाक्य निकलता है, सूप बहुत ही गर्म है। तो उसके माता-पिता बहुत फिर राहत महसूस करते हैं, चलो आखिरकार हमारा बच्चा ने कुछ तो बोला। तो इस प्रकार से यहाँ पर यह पैराग्राफ में दर्शाया गया है। तीसरा पैराग्राफ है आपका आ हेडमास्टर बंद से लेकर हिज लाइफ तक। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। जो अल्बर्ट आइंस्टीन के टीचर थे ना, वे भी अल्बर्ट आइंस्टीन से बहुत ज़्यादा नफरत करते थे, है ना, हेट करते थे। एक बार जो उसके अध्यापक थे ना, उन्होंने आइंस्टीन से पूछा कि तुम कौन सा व्यवसाय चुनोगे, ठीक है। उनको उन्होंने कहा कि तुम कोई भी व्यवसाय चुन लो, तुम्हें कभी सफलता नहीं मिलेगी, तुम असफल रहोगे। लेकिन इसके विपरीत जब आइंस्टीन छः वर्ष के हुए तो उन्होंने अपनी माता के कहने पर वायलिन बजाना शुरू कर दिया, है ना। और वायलिन बजाते बजाते उन्हें बहुत अच्छा लगने लगा और वह एक होनहार वायलिनिस्ट प्रेमी बन गए, अर्थात ठीक है, वायलिन के वह प्रेमी बन गए। और अपने पूर्ण जीवन काल में उन्होंने इस कला को बनाए रखा, अर्थात वे अपने पूर्ण जीवन काल में इसे बजाते रहे। अब देखिए चौथा पैराग्राफ है आपका व्हाट अल्बर्ट आइंस्टीन से लेकर फॉर गुड तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। लेकिन छात्रों ऐसा नहीं है कि अल्बर्ट आइंस्टीन एकदम बुद्धू थे, एकदम फुद्दू प्रकार के इंसान थे, बुद्धिहीन प्राणी थे, है ना। वे ठीक है, वे म्यूनिक के हाई स्कूल, म्यूनिक का दोस्तों एक स्थान का नाम है, वे म्यूनिक के हाई स्कूल में भर्ती हुए थे, जहां पर अल्बर्ट आइंस्टीन का परिवार बसा था, ठीक है। जब वे पंद्रह महीने के थे, ठीक है, तो उन्होंने सारे विषयों में अच्छे अंक प्राप्त किए थे। लेकिन जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे वे विद्यालय के कंट्रोल से घृणा करते थे, उनसे नफरत करते थे, ठीक है। जो भी स्कूल के बंधन होते हैं, जो भी नियम होते हैं, वे उनसे घृणा करते थे और उनके शिक्षकों से भी वे नफरत करते थे। जब आइंस्टीन पंद्रह वर्ष के हुए तो उन्होंने अपने विद्यालय को हमेशा के लिए छोड़ दिया। आपने सुना भी होगा कि जो अल्बर्ट आइंस्टीन है उन्होंने अपने विद्यालय को छोड़ दिया था, उन्होंने पढ़ाई को अपने डिसकंटिन्यू कर दिया था। अब देखिए जो आपका पांचवा पैराग्राफ है द प्रीवियस ईयर से लेकर देन म्यूनिख तक है।
जब अल्बर्ट आइंस्टीन ने स्कूल छोड़ा तो उसके बाद जो अल्बर्ट के माता पिता है ना, वे एक मिलान नाम के स्थान पर चले गए और अल्बर्ट आइंस्टीन को उनके रिश्तेदारों के पास छोड़ दिया। ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टीन ने फिर बहुत जिद की कि मुझे स्विट्जरलैंड के एक नगर में एक स्कूल में पढ़ना है। उन्होंने बहुत जिद की, उनके माता पिता नहीं माने, लेकिन आखिरकार उन्होंने बहुत जिद की, बहुत जिद की और उनके माता पिता आखिरकार मान ही गए। तो उन्होंने उन्होंने एक जर्मन भाषी स्विट्जरलैंड के एक नगर में एक स्कूल में एडमिशन ले लिया और जो स्कूल था ना, वह उन्हें म्यूनिख के जो स्कूल था उसके मुकाबले बहुत अच्छा लगा था। अब देखिए आपका छठवां पैराग्राफ आइंस्टीन वास हाईली से लेकर वालरस्ट मुस्टाचे तक है। अब देखिए इसका अर्थ हम समझते हैं। जो आइंस्टीन थे ना, उन्हें गणित और भौतिक शास्त्र अर्थात मैथ्स और फिजिक्स में बहुत ज़्यादा रुचि थी और जब उन्होंने विद्यालय की शिक्षा पूरी कर ली तो उन्होंने ज्यूरिच के एक विश्वविद्यालय में अध्ययन करने का निर्णय ले लिया। लेकिन ज्यूरिच का जो विश्वविद्यालय था ना, वहाँ पर केवल गणित और विज्ञान के अलावा और सारे सब्जेक्ट भी पढ़ाए जाते थे। तो उन्हें तो केवल गणित और विज्ञान में रुचि थी, लेकिन इसके अलावा उन्हें कई सारे सब्जेक्ट पढ़ना था जो कि उन्हें बोरिंग लगते थे। तो आखिरकार उन्होंने इस विद्यालय में एडमिशन ले लिया। अब देखिए सातवां पैराग्राफ आपका ही आल्सो फेल्ट से लेकर है बैक्टीरियस कंक्लूजन तक। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। देखिए जब अल्बर्ट आइंस्टीन ज्यूरिच के एक विश्वविद्यालय में गए तो उन्हें वहाँ पर एक महिला साथी मिली, है ना, अर्थात उन्हें एक गर्लफ्रेंड टाइप की मिल गई, है ना। मिलेवा मारिक में उन्हें बहुत दिलचस्पी आने लगा, उनका मिलेवा मारिक की तरफ दिल जाने लगा। और जो मिलेवा मारिक थी ना, एक तरह की स्मार्ट लड़की थी। और जो उनका ज्यूरिच का जो विश्वविद्यालय था ना, वह एकमात्र ऐसा विद्यालय था जहाँ पर जो महिला है वह भी डिग्री ले सकती थी, इसलिए उन्होंने वहीं पर पढ़ने का निर्णय ले लिया। और जो मिलेवा मारिक थी ना और जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे, वे दोनों फिलिस्तीन का विरोध करते थे। अब ये फिलिस्तीन क्या होता है दोस्तों? फिलिस्तीन उसे कहा जाता है, उन व्यक्ति को कहा जाता है जो कि आर्ट्स और लिटरेचर का विरोध करते थे, है ना। तो दोनों क्या थे? फिलिस्तीन का विरोध करते थे, अर्थात जो भी आर्ट्स एंड लिटरेचर के खिलाफ विरोध करता था उनके ये सख्त खिलाफ थे। उन दोनों को आर्ट्स और लिटरेचर बहुत पसंद था। आखिरकार उन्होंने उससे प्यार कर ही लिया और आगे हम देखते कि क्या होता है। अब देखिए इसका आठवां पैराग्राफ है, इन 1900 से लेकर थ्योरिटिकल फिजिक्स तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं।
अब देखिए, जब उन्नीस सौ, उन्नीस सौ का सन आया तब 21 वर्ष की उम्र के हो चुके थे अल्बर्ट आइंस्टीन। तो अल्बर्ट आइंस्टीन, ठीक है, उन्होंने यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट कर लिया था और साथ ही वे एक प्रकार से बेरोजगार हो गए थे, क्योंकि उन्होंने ग्रेजुएट कंप्लीट कर लिया था लेकिन अब उनके पास कोई भी रोजगार नहीं था। अंततः उन्होंने एक सहायक शिक्षक का कार्य किया और अंततः उन्होंने उन्नीस सौ दो में बर्न के, बर्न एक स्थान का नाम है, पेटेंट ऑफिस में तकनीकी सहायक के रूप में कार्य करने लगे, है ना। वे गुप्त, गुप्त रूप, गुप्त रूप से अपना कार्य भी करने लगे, अर्थात ठीक है फुल टाइम वे काम करने लगे। वे इनका काम तो करते थे, साथ में अपनी, ठीक है, गुप्त खोज में भी लगे रहते थे, ठीक है। वे उन्होंने अपनी जो डेस्क रहती है ना, जो अपना टेबल रहता है जहाँ पर काम करते थे, उन्होंने उस टेबल, उस टेबल का नाम रख लिया भौतिक शास्त्र के सिद्धांतों का ब्यूरो नाम रख लिया। अर्थात उन्होंने अपने टेबल को एक ऑफिस मान लिया, क्योंकि जो उस टेबल पर वे काम करते थे तो वे अपने खुफिया research भी करते रहते थे जो कि फिजिक्स से संबंधित होती थी। चलिए अब हम इसका नौवां पैराग्राफ देख लेते हैं, जो कि है वन ऑफ द फेमस से लेकर, ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टीन तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। अब देखिए होता क्या है, जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे वह काफ़ी research करते आते हैं, काफ़ी research करते हैं और उन्होंने एक सूत्र निकाल दिया जो कि द्रव्यमान और ऊर्जा के मध्य संबंध को दर्शाता है, और वह सूत्र है E is equal to से एम सी स्क्वायर। यह सूत्र को आप बड़ी कक्षाओं में पढ़ेंगे जब आप बड़ी कक्षाओं में पहुंच जाएंगे। तो जो इनका सूत्र था, इनके कारण उन्हें काफ़ी प्रसिद्धि मिली और 1905 के प्रसिद्ध पेपर में उनका विशेष सिद्धांत छप गया था, ठीक है, जो उन्होंने सिद्धांत निकाला था वे छप गया था। अब देखिए जो इसका दसवां पैराग्राफ है वह है व्हील आइंस्टीन बास से लेकर वेडिंग ऑफ तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। अब होता क्या है, जो अल्बर्ट आइंस्टीन है वे, ठीक है, वे अत्यंत बिजी हो गए, है ना। वे भौतिक शास्त्र की कई समस्याओं को हल करने लगे, लेकिन जो उनका व्यक्तिगत जीवन था ना, वे भी उलझनों में चल रहा था, ठीक है। जो अल्बर्ट आइंस्टीन है वे अपना अध्ययन समाप्त करने के बाद जो उनकी जो, ठीक है, वे है ना मिलेवा, उनसे विवे-, विवाह करना चाहते थे, लेकिन अल्बर्ट आइंस्टीन की जो माँ है इसके विरुद्ध थी, क्योंकि उन्होंने सोचा, ठीक है, उन्हें लगता था कि जो मिलेवा है वह अल्बर्ट आइंस्टीन से 3 साल बड़ी है, जो कि अच्छी बात नहीं रहेगी, है ना। जो अल्बर्ट आइंस्टीन था ना, उनसे 3 साल बड़ी थी मिलेवा, इसलिए उन्हें ये विवाह अच्छा नहीं लग रहा था, उन्हें ये जोड़ा अच्छा नहीं लग रहा था। तो आखिरकार आइंस्टीन ने विवाह को स्थगित कर दिया। चलिए अब हम देखते हैं ग्यारहवां पैराग्राफ जो कि है द पेयर फाइनली से लेकर सेम ईयर तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं।
अब देखिए अल्बर्ट आइंस्टीन ने तो अपना विवाह को स्थगित कर रहा था, ठीक है, कुछ समय के लिए उन्होंने स्थगित कर दिया था, लेकिन वे विवाह करना चाहते थे। आखिर उन्होंने कई सारी, ठीक है, कई सारी तरकीब लगाई और उन्होंने जनवरी 1903 में विवाह कर लिया और उन्होंने दो पुत्रों को पैदा कर दिया। लेकिन कुछ वर्षों के बाद जो उनका विवाह का जो बंधन था ना, वह कमज़ोर होने लगा था, ठीक है, उनके लड़ाई झगड़े होने लगे थे, फालतू फालतू की बातें होने लगी थी। और जो मिलेवा थी ना उनकी पत्नी, वह अपनी बुद्धि को भी खोती जा रही थी, अर्थात उनकी बुद्धि काम करना बंद कर दिया था और वह एक असंतुष्ट गृहिणी भी होती जा रही थी, क्योंकि जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे ना, वह अपनी पत्नी को समय नहीं दे पाते थे। आखिरकार कई सारे लड़ाई लड़ाई झगड़े के बाद अल्बर्ट आइंस्टीन और उनकी पत्नी ने 1919 में तलाक ले लिया, है ना, समझ रहे हो ना, तलाक ले लिया। और उसी वर्ष तलाक लेने के बाद अल्बर्ट आइंस्टीन ने अपनी चचेरी बहन एल्सा से विवाह कर लिया। देख लीजिए कितना खुश नसीब बंदा था अल्बर्ट आइंस्टीन, दो दो से दो दो को संभालने लगा था, एक एक भी मिल गई, पहली भी मिल गई और दूसरी भी मिल गई। चलिए अब हम देखते हैं बारहवां पैराग्राफ जो कि है आइंस्टीन्स न्यू पर्सनल से लेकर साइंटिफिक रिवोल्यूशनल तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। अब फाइनली वो अपने, ठीक है, वैवाहिक संबंध से बाहर निकले, ठीक है, अपने व्यक्तिगत जीवन से बाहर निकले और उन्होंने 1915 में सापेक्ष का समान सिद्धांत को प्रकाशित कर दिया। एक सापेक्ष का समान सिद्धांत उन्होंने निकाल दिया जिसमें गुरुत्वाकर्षण की नई व्याख्या उन्होंने पेश कर दी। जो गुरुत्वाकर्षण है ना, ठीक है, उसकी उन्होंने एक नई परिभाषा को पेश कर दी। 1919 में सूर्य ग्रहण निकला, ठीक है, जो कि इस बात का प्रमाण देता है कि उन्होंने जो 1915 में सापेक्ष का समान सिद्धांत निकाला था वह बिल्कुल सही था। आखिरकार उन्होंने कई सारी सही सही गणना कर ली और खूब प्रसिद्धि हासिल की। समाचार पत्रों ने उनके कार्य को एक क्या घोषित कर दिया, एक वैज्ञानिक क्रांति घोषित कर दिया। जो समाचार पत्र थे ना, उन्होंने उन्हें कई सारी प्रसिद्धि दिलवाई। अब देखिए तेरह पैराग्राफ है, Einstein received the Nobel prize से लेकर द प्रेस तक है। आखिरकार आइंस्टीन ने कई सारे प्रसिद्धि हासिल, कई कई सारे आविष्कार करते गए, कई सारी उन्होंने थ्योरी निकाल दी, जिसके बाद आइंस्टीन को 1921 में भौतिक शास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ, जिससे उनकी प्रसिद्धि पूरे संसार में फैल गई। ठीक है, जो समाचार जगत होता है, जो समाचार होता है, उन्होंने भी उनकी कई, ठीक है, बहुत तारीफ की, बहुत तारीफ की। 1921 में उनके मिला था नोबेल पुरस्कार मिला था, आपको यह याद रखना है। अब देखिए चौदहवां पैराग्राफ है, वो है when the Nazis से लेकर एटॉमिक बम तक है। चलिए अब हम इसका अर्थ समझ लेते हैं। ठीक है, जो जो अल्बर्ट आइंस्टीन है वे, ठीक है, विदेश यात्रा घूमने चले गए। कहाँ गए? 1933 में वे जर्मनी में नाजी पावर में चले गए। नाजी पावर एक स्थान का नाम है। उन्हें एक गुप्त सूत्रों से पता चला कि जो नाजी पावर है वह आणविक बम बना रहे थे और इससे पूरे विश्व को खतरा हो सकता है। चलिए अब हम देख लेते हैं पंद्रह पैराग्राफ जो कि है the at the urging of a college से लेकर अगस्त 1945 तक है। चलिए अब हम इसका ठीक है, अर्थ समझ लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक बड़ा ही मज़ेदार किस्सा आता है और थोड़ा गंभीर किस्सा भी आता है। जब उन्हें पता चला कि जो नाजी है वह आणविक बम बना रहे थे, तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने इस बात की सूचना अमेरिका के राष्ट्रपति, उस समय के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट को 2 अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस को उन्होंने एक पत्र लिखा और उन्होंने चेतावनी दी कि एक छोटा सा बम आपके पूरे बंदरगाह को प्रभावित कर सकता है और थोड़े छोटे क्षेत्र को भी नष्ट कर सकता है। लेकिन जो अमेरिका के जो अमेरिका का राष्ट्रपति था उन्होंने इस बात को उल्टा ले लिया और उन्होंने खुद एक अणु बम बनाने की योजना बना ली और उस अणु बम को अणु बम को जापान के हिरोशिमा और नागासाकी स्थान पर 1945 में उन्होंने विस्फोट कर दिया। इस प्रकार से उनकी बात का उल्टा प्रभाव पड़ गया। अब देखिए सोलहवां पैराग्राफ आइंस्टीन वाज डीपली से लेकर एंड डेमोक्रेसी तक है। चलिए अब हम इस पैराग्राफ का अर्थ समझ लेते हैं। अब देखिए जब उनको पता चला कि जो अमेरिका है उसने कई हिस्सों में बमबारी कर दी, तो आइंस्टीन, ठीक है, इस विनाश के खिलाफ से कांप उठे थे, कांप उनकी रूह कांप गई थी। तो इस बार उन्होंने, ठीक है, एक बहुत लंबा चौड़ा पत्र संयुक्त राष्ट्र संघ को लिख दिया, लेकिन इसका भी उनका पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा था। आखिरकार आइंस्टीन खुद ही अपने इस, ठीक है, अभियान में उतरे और उन्होंने शांति व प्रजातंत्र के लिए एक आंदोलन अभियान चला दिया। सत्रहवां पैराग्राफ देख लेते हैं हम, when Einstein died से लेकर साइंटिफिक जीनियस तक था। यह आपका आखिरी पैराग्राफ है, ठीक है। तो जब आइंस्टीन 1955 में 76 वर्ष की उम्र में मर गए तो उन्हें एक दूरदृष्टा और विश्व नागरिक का सम्मान मिल गया और इस तरह एक वैज्ञानिक प्रतिभा का सम्मान उन्हें प्राप्त हुआ। तो इस प्रकार से हमने अल्बर्ट आइंस्टीन की पूरी जर्नी को देख ली है। इसी कारण इस पाठ का नाम एक, ठीक है, आ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड पड़ा, एक सच्चा सुंदर मस्तिष्क पड़ा, जिसमें जो सच्चा सुंदर मस्तिष्क की जो परिभाषा है वह अल्बर्ट आइंस्टीन के लिए दी गई है। चलिए अब हम इनके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर को अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन है, explain what the reasons for following are, है ना। यहाँ पर आपको निम्न निम्न ठीक है वाक्य दिए गए, इनका आपको कारण बताना है कि किस कारण से ये सब घटनाएँ हुई। तो देखिए इसके अंतर्गत जो पहला प्रश्न है, Einstein leaving the school in Munich for good, ठीक है, आइंस्टीन ने अच्छे के लिए म्यूनिच के स्कूल को छोड़ दिया। क्यों छोड़ा उन्होंने म्यूनिच के स्कूल को, हमें इसके बारे में बताना है। तो Einstein did not like the strict order and discipline of the school. Einstein को स्कूल के स्ट्रिक्ट ऑर्डर और डिसिप्लिन अर्थात अनुशासन पसंद नहीं थे। He had clashed with the teacher also, और वे उसके टीचर से भी झगड़ा करते रहते थे। क्लेश यानी झगड़ा या फिर लड़ाई, है ना, वे उनके टीचर से भी हमेशा अक्सर लड़ते रहते थे।
अब देखिए इसी का सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Einstein wanting to study in Switzerland rather than in in Munich, है ना। आइंस्टीन म्यूनिक की जगह स्विट्जरलैंड में स्टडी करना चाहते थे। वांटिंग यानी चाहना। इसका हमें कारण बताना है कि वे क्यों स्विट्जरलैंड में स्टडी करना चाहते थे। तो इसका आंसर है his parents moved to Milan. उसके जो पेरेंट्स थे वे मिलन की तरफ चले गए थे। मिलन स्थान, मिलन एक स्थान का नाम है, वे मिलन में चले गए थे। They left Einstein with their relatives, और उन, और उन्होंने आइंस्टीन को उनके रिश्तेदारों के पास छोड़ दिया। लेफ्ट यानी छोड़ना, है ना। Einstein convinced his parents to continue his education in Switzerland. Einstein ने उनके पेरेंट्स को सहमत किया कि वह आगे की एजुकेशन स्विट्जरलैंड में करेंगे या फिर जारी रखें। चलिए अब हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि है what did Einstein call his desk drawer at the patent office why, है ना। आइंस्टीन ने अपने पेटेंट ऑफिस को, पेटेंट ऑफिस में अपने डेस्क ड्रायर को, ड्रायर को क्या नाम दिया? कॉल यानी बुलाना है फिर नाम, और क्यों, हमें इसके बारे में बताना है। Einstein called desk drawer at the patent office as bureau of theoretical physics. Einstein ने उसके पेटेंट ऑफिस में डेस्क ड्रायर को नाम दिया। क्या नाम दिया उन्होंने? Bureau of theoretical physics. It was because, यह था क्योंकि he was developing his own ideas, वह खुद के आइडिया को डेवलप कर रहे थे। The drawer had proof of his efforts. Drawer यानी हम डेस्क भी कह सकते हैं, फिर टेबल भी कह सकते हैं। जो उनका टेबल था वह उनके प्रयासों का प्रूफ था, अर्थात सबूत था कि वह कितना प्रूफ यानी, यानी कितने प्रयास कर रहे थे। He had written them on paper and kept them there on it. ठीक है, ये सब उन्होंने कागज़ पर लिखा और, और वह उन्हें उस, उस पर रख लिए थे, अर्थात उसे उस का, उस कागज़ को उन्होंने अपने ड्रायर में रख लिया था। अब हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है why did Einstein write a letter to Franklin Roosevelt. जो फ्रैंकलिन रूजवेल्ट है ना, वह अमेरिका का राष्ट्रपति हुआ करता था उस समय का, जब आइंस्टीन ने लिखा था। तो इसका अर्थ है कि आइंस्टीन ने फ्रैंकलिन रूजवेल्ट को पत्र क्यों लिखा था। तो इसका उत्तर है the Nazis had acquired the technique and knowledge of making an atom bomb. अर्थात नाजियों ने एटम बम का ज्ञान व तकनीक प्राप्त कर ली थी और उसका काफ़ी सारा नॉलेज उन्होंने ले लिया था एटम बम को बनाने का। They could develop an atom bomb, ठीक है।
अब वह एक आणविक बम को, एटम बम को डेवलप कर सकते थे। It could destroy the whole part of the world if they exploded it. ठीक है, यह यह लगभग सारी दुनिया को नष्ट कर सकता था, डिस्ट्रॉय यानी नष्ट करना, नष्ट कर सकता यदि यदि वह इसे एक्सप्लोड कर देते। This concern for the world made him write the letter, है ना। आइंस्टीन को यही चिंता थी, कॉन्सर्न यानी चिंता, आइंस्टीन को यही चिंता थी, ठीक है, आइंस्टीन को विश्वनाश की चिंता थी, इसके लिए उन्होंने लेटर लिख दिया किसको, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट को। अब हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है आपका why does the world remember Einstein as a world citizen, है ना। दुनिया आइंस्टीन को, ठीक है, विश्व का नागरिक के रूप में क्यों याद क्यों याद रखेगी। रिमेंबर याद नहीं होता है, याद रखना, वर्ल्ड सिटीजन यानी विश्व का नागरिक। तो इसका उत्तर है the world remembers Einstein as a world citizen. दुनिया आइंस्टीन को वर्ल्ड सिटीजन के रूप में याद रखेगी because he was greatly concerned about the world safety, क्योंकि उन्हें विश्व की सुरक्षा की चिंता थी। The world was after the armed race, ठीक है, विश्व विश्व अस्त्र और शस्त्रों की दौड़ में लगा हुआ है। He was worried that the atom bombs could destroy the world, ठीक है, उन्हें चिंता थी कि कहीं आणविक बम पूरे वर्ल्ड को नष्ट ना कर दे। If the countries made and exploded them, यदि कोई भी कंट्री उन्हें एक्सप्लोड कर देती है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारे क्वेश्चन आंसर भी यहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको lesson four a truly beautiful mind की मैंने पूरी आपको समरी समझा दिया हूँ, पूरे अध्याय का मैंने आपको अर्थ समझा दिया हूँ, साथ ही मैंने आपको इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को समझा दिया हूँ। आपको इन्हें तुरंत याद कर लेना है, यह आपको परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। यदि आपको इनके पीडीएफ नोट चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम पर चैनल पर ज्वाइन हो सकते हैं, इसके लिंक मैंने आपको अपने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। यदि आपको वीडियो पसंद आता तो, तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही में हमारे चैनल को Subscribe कर देना और हमें comment करके बताना कि आपका वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।